Hello students, welcome to our YouTube channel K R Sahu class. Students, आज के इस वीडियो में मैं आप लोग को बताने वाली हूँ MA English literature के सेमेस्टर फर्स्ट का पेपर फर्स्ट Poetry. उससे पहले आप लोगों को बता दूँ कि MA English literature में जो सेमेस्टर Syllabus होता है उसमें कितने टोटल सब्जेक्ट होते हैं MA English में, और उसमें कितने सेमेस्टर के साथ साथ कितने सब्जेक्ट होते हैं और कितने पासिंग मार्क चाहिए, इन सारे बातों को मैंने डिस्कस किया हुआ है, वीडियो बनाया हुआ है। यदि आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो आपको इस वीडियो के नीचे में डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी, तो आप वहां से जा कर के देख सकते हैं, जिससे आपको आपके MA English पर जितने भी डाउट्स हैं वो क्लियर हो जाएंगे। तो आज मैं आप लोगों को इस वीडियो में क्लियर कराने वाली हूँ, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। हमारा टॉपिक है सेमेस्टर फर्स्ट का। इसमें टोटल 4 सब्जेक्ट होते हैं। आपका होता है Poetry, ड्रामा, प्रोज और फिक्शन। तो आज इस वीडियो में हम क्लियर करेंगे Poetry को कि Poetry के अंदर में टोटल कितने यूनिट होते हैं और कितने कितने नंबर के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, तो इसको कैसे याद किया जाए वो भी ज़बरदस्त ट्रिक्स के साथ, जिससे आप Poetry में अच्छा नंबर ला सकते हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो आज के इस वीडियो में semester first paper first Poetry from Chaucer to Blake. तो सबसे पहले ये जान लेते हैं कि Poetry में टोटल नंबर कितने के हो, कितने होते हैं। तो इसमें मैक्सिमम जो आपका मार्क्स होता है वो 80 नंबर का होता है और इसमें मिनिमम लाना होता है 29। इसके अलावा आपका होता है इंटरनल असेसमेंट होता है, जिसमें आपका होता है 20 नंबर और इसमें पासिंग मार्क होता है, तो पासिंग मार्क लाना होता है 8 नंबर। कितना नंबर? तो 8 नंबर लाना होता है, तभी आप Poetry को पास कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं कि Poetry में टोटल कितने यूनिट हैं और कितने ऑथर हैं और कितने कितने नंबर के मा-, कितने कितने नंबर के क्वेश्चन पेपर में आते हैं। तो सबसे पहले यूनिट यहाँ से स्टार्टिंग है, ये, ये 2 है, ये 3 और ये 4। सबसे पहले ये है Geoffrey Chaucer the prologue to Canterbury Tales D, ये फर्स्ट है, यूनिट फर्स्ट के फर्स्ट ऑथर है। इसमें सेकंड है John Milton Paradise Lost book, ये है सेकंड। यूनिट सेकंड में है जॉन ड्राइडन, इन्होंने लिखा है मैक फ्लैक्नो, इसको लिखा है। और सेकंड है अलेक्जेंडर पॉप, इन्होंने लिखा है रैप ऑफ द लॉक, ये यूनिट सेकंड का है। यूनिट थर्ड में है थॉमस ग्रे, इन्होंने लिखा है elegy written in the country churchyard progress of Pussy D, इसको लिखा हुआ है। और सेकंड ऑथर है इसमें का विलियम ब्लैक, इन्होंने लिखा है song of innocence song of experience, इसको लिखा हुआ है। यूनिट 4 में है विलियम शेक्सपियर, इन्होंने लिखा है सन्नेट नंबर को, और इसमें है सन्नेट नंबर 1826 60 और 116। तो इसको उन्होंने लिखा हुआ है जो इस poetry के अंदर में ऐड किया गया है। यूनिट 4 में ऑथर है विलियम शेक्सपियर, सन्नेट नंबर, इन्होंने इसको ऐड किया हुआ है। इसके नंबर पे चलता है ना, इन्होंने नंबर उस poetry को इन्होंने नंबर पे लिखा हुआ है, ना कि कोई नाम नहीं दिया, मतलब नंबर ही उसका नाम है समझिए। तो इसमें है 18, 26, 60 और 116। और अगला है जॉन डन, इन्होंने लिखा है good morrow valediction forbidden morning dew, तो इसको लिखा हुआ है। अब देखते हैं कि कितने कितने नंबर्स के इससे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो आप ये जान लीजिए कि poetry में कितने कितने नंबर्स की क्वेश्चन आती है। तो सबसे पहले the question paper will comprise two section, section A and B. तो आपका क्वेश्चन पेपर सेक्शन में रहेगा ए और बी में। तो सबसे पहले देखिए किस टाइप से क्वेश्चन रहेंगे। तो सबसे पहले आपका जो क्वेश्चन है ना, ऑब्जेक्टिव टाइप से क्वेश्चन आएगा या फिर 1 मार्क्स का क्वेश्चन कह सकते हैं। There will be objective question covering the entire units contents of the paper. The number of question will be 10 each of 1 marks. तो आपका ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आएगा या तो फिर नॉर्मली क्वेश्चन में पूछा जाएगा जिसमें आपका 1 नंबर का होगा। अगला है there will be 5 short answer type question each of marks. और अगला आपका शॉर्ट क्वेश्चन आंसर लिखने के लिए आएगा जो, जो आपका 5 क्वेश्चन रहेगा। और 4 है in section B there will be descriptive answer type question from unit 2 and 4 of equal. आपके पास यूनिट 1 है और यूनिट कितना है, 4 है। तो यहाँ से आप लोगों के पास लॉन्ग क्वेश्चन आएगा जिसमें आप लोगों का हर एक क्वेश्चन कितना रहेगा, 12 नंबर का रहेगा, जो आपका 50% क्या रहेगा, आपके चॉइस पर रहेगा। चॉइस का मतलब ये है कि आपके पास कितना है, 4 यूनिट है और हर यूनिट में कितने 2 राइटर हैं। तो आप देखेंगे यहाँ पर आपके पास कितने राइटर हो गए, 8 राइटर हो गए। तो हर एक राइटर से एक एक क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो टोटल आपके पास कितने क्वेश्चन हो जाएंगे, 8 क्वेश्चन हो जाएंगे। तो उसी में से कहा जा रहा है कि आपके पास उसमें से ऑप्शन रहेगा 50% कि आपको किसको बनाना है। तो चलिए आप लोग को ट्रिक्स बता रही हूँ कि आप उसे कैसे याद कर सकते हैं। आपके पास आपके पेपर में क्वेश्चन आएंगे 1 नंबर का, फिर आएगा आपका शॉर्ट क्वेश्चन, शॉर्ट क्वेश्चन आएगा जिसका आंसर आप लोग को कम से कम वर्ड्स में देना रहेगा, उसमें निर्देश दिया रहता है उसके अनुसार आपको देना होता है। फिर अगला है आपका लॉन्ग क्वेश्चन आंसर जो आपका कितना रहेगा, 12 नंबर का रहेगा। तो सबसे पहले मैं आप लोग को बता दूं यहाँ से इसमें जो हम याद करेंगे वही आपका 1 नंबर पे और आपके शॉर्ट क्वेश्चन आंसर में भी काम आएगी। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि आप 12 नंबर का जो क्वेश्चन है उसका तैयारी कैसे करेंगे जिससे आपको और ज़्यादा तैयारी ना करना पड़े और ज़्यादा मेहनत भी ना करना पड़े और अच्छा नंबर भी आप ले आ, मतलब ला सकें। तो एक ट्रिक से समझिए इसको। तो ट्रिक से देखिए, सबसे पहले आप जब 12 नंबर के क्वेश्चन आंसर को करते हैं तो क्या करते हैं, आप लिखते हैं नंबर 1 पे इंट्रोडक्शन। और इंट्रोडक्शन में क्या करते हैं, आपको इंट्रोडक्शन के अंदर में लिखना होता है कि उस ऑथर ने, उस पोएट ने क्या किया है, उनका बोर्न कब हुआ है, उन्होंने कब लिखा है, राइटिंग किया है, यहाँ तक कि उनका एजुकेशन, वे कहाँ जाकर पढ़ाई किए हैं, उनकी वाइफ का नेम, उनके पेरेंट्स का नेम, तो ये सब चीज़ों को याद करते हैं और हम इंट्रोडक्शन के अंदर में लिखते हैं। तो ख़ास बात यह है कि आपने जित ये सब चीज़ अगर याद किया है तो आपको एक नंबर के क्वेश्चन के लिए और आंसर याद करने की ज़रूरत है ही नहीं, तो आपको यहाँ से कवर हो जाएगी। तो ये Tricks हैं। इसीलिए आप जब भी ये जो 12 नंबर का लॉन्ग क्वेश्चन आंसर की तैयारी करते हैं, कभी-कभी ये 15 नंबर का भी पूछा जाता है क्वेश्चन आंसर, तो जब 12 नंबर का या 15 नंबर का क्वेश्चन है उसका आप तैयारी कर रहे हैं तो आप इंट्रोडक्शन को अच्छे से तैयारी कीजिए, क्योंकि यही आपका एक नंबर के क्वेश्चन आंसर में काम आने वाला है, इससे बाहर कुछ भी नहीं आता। तो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि आप पोएट के बोर्न को और उनका एजुकेशन को और उन्होंने इसमें जो Poetry है उसको कब पब्लिश किया है, इसको भी आप नोट डाउन करके रखिए, जो आपके पेपर में काम आएगी। तो ये तो हो गया आपका एक नंबर का क्वेश्चन आंसर के लिए। और इसके साथ ही आपका जो 12 नंबर क्वेश्चन है उसका इंट्रोडक्शन की, जो बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। इतना नंबर का आपका क्वेश्चन है, मतलब 12 नंबर 15 नंबर का क्वेश्चन है, तो आपको अच्छा प्रदर्शन करना चाहिए, अच्छा लिखना चाहिए, तभी आपको उतना नंबर मिलेगा। अब अगला, जैसे आप 12 नंबर का क्वेश्चन लिख रहे हैं तो सेकंड है आपका पॉइंट। क्या होना चाहिए? पॉइंट होना चाहिए। पॉइंट का मतलब आप जिस भी क्वेश्चन आंसर को कर रहे हैं उसमें क्या-क्या पॉइंट दिया गया है, तो जैसे कि आपके पास 1 2 और 3 4, 4 पॉइंट है, तो उस पॉइंट को याद कर लीजिए और उसके बाद उसको एक्सप्लेन करके लिखिए। पहले आप इंट्रोडक्शन करेंगे, उसके बाद आप सारे पॉइंट्स को लिखेंगे और उसके बाद सबसे मोस्ट इम्पॉर्टेंट होता है कंक्लूजन, मतलब कि निष्कर्ष। थर्ड में होता है कंक्लूजन, तो ये आपका इम्पॉर्टेंट हो जाता है निष्कर्ष, तभी आपको फुल नंबर उसमें मिलने के चांसेस रहती है। तो जैसे आप, आप लॉन्ग क्वेश्चन आंसर की तैयारी किए हैं तो इसमें आप जो पॉइंट लिख रहे हैं ना, 1 2 3 4, आपने कुछ पॉइंट लिखा हुआ है, तो आप जैसे इसको अच्छे से तैयारी कर रहे हैं तब आपको यह जो 5 जो आपके पास शॉर्ट क्वेश्चन आंसर जो आपके मतलब आपके पेपर में 5 शॉर्ट क्वेश्चन आने वाले हैं ना, तो उसकी तो आपको तैयारी करनी ही नहीं पड़ेगी, क्योंकि इसी के अंदर से पूछा जाएगा। जैसे पूछ दिया जाए कि इस ऑथर ने कब लिखा है, अपने Poetry को कब पब्लिश किया है, कहाँ से स्टार्ट किया है और उनके पेरेंट्स का क्या नाम है, मतलब इसमें जो आपके पास पॉइंट है, करेक्टर जैसे दिया है या फिर लाइफ स्टाइल दिया है या फिर कहाँ का वह था, जो पोएट है, ये सब चीज़ अगर इसके अंदर आपके पास तो आएगा ही आएगा। वन टू थ्री पॉइंट आप जो भी लिख रहे हैं उसके अंदर तो ऐड होना ही होना है और हंड्रेड परसेंट ये आपका यहाँ पर काम आएगा ही आएगा। तो ये ज़बरदस्त Tricks हैं जो आप फॉलो करके, है ना, इस चीज़ को फॉलो करके क्या कर सकते हैं, अच्छा नंबर Poetry में ला सकते हैं। तो स्टूडेंट्स, आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि आपको एक नंबर के लिए और शॉर्ट क्वेश्चन आंसर के लिए और लॉन्ग क्वेश्चन आंसर के लिए कैसे तैयारी करना है। तो मैंने आप लोग बताया कि बस आप लोगों को इसमें आपको ध्यान देना है, उसके बाद आपको इतना दिमाग पे रखना है कि आपको किस किस टाइप से प्रश्न क्या है पेपर में पूछे जाएंगे और आपको हल करना है। आपको इस दोनों चीज़ को माइंड पे रखना है और इसको आप लोगों को तैयारी करना है, जिससे आपके Poetry पेपर हंड्रेड परसेंट अच्छा जाएगा ही जाएगा और अच्छा नंबर भी मिलेगा। तो इसके अलावा मैं आप लोगों को बता दूं, ये तो था Poetry फर्स्ट का पेपर फर्स्ट जिसमें मैंने आप लोगों को बताया कि टोटल कितने यूनिट होते हैं और कितने कितने नंबर के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। मैं आप लोगों को अगले वीडियो में बताऊंगी, जैसे कि इसमें यूनिट वन में दो पोएट हैं, तो इनमें से जो most most important question answer है उसको कैसे याद करेंगे या फिर उसके क्या क्या पॉइंट को आपको याद करने हैं जिससे आपको अच्छा नंबर मिल सकता है। तो मैं इस पर भी वीडियो बनाऊंगी, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा, यूज़फुल रहेगा। यदि आप हमारे चैनल पे नए हैं तो आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, बेल आइकन प्रेस करके रखिएगा। यदि आप लोगों को MA english में कुछ भी डाउट है तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। और मिलते हैं फिर ऐसे ही अगले वीडियो के साथ।